नमस्ते, जय हिंद साथियों। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं बाबू बहुत अच्छे होंगे। मेरे प्यारे बच्चों, मैथ का वर्किंग टाइम, कार्य और समय का सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक, उस टॉपिक का नाम है आदमी, महिला और बच्चे वाले प्रश्न। बहुत ज्यादा एग्जाम में पूछे जाते हैं और बहुत से बच्चे बच्चियों को समझ में नहीं आता है, तो उस पे हम कुछ काम किए हैं और उसको एकदम आराम आराम से हम समझाने की कोशिश कर रहे हैं ताकि आपको समझ में आ जाए। इसमें टोटल 25 प्रश्न होंगे, ठीक है, और उसी पर हम लोग अध्ययन करेंगे। और आपको वीडियो कैसा लगा हमें जरूर बताएँ लास्ट में, ठीक है। आपको समझ में आया कि नहीं समझ में आया, नहीं आया होगा कोई और काम किया जाएगा। देखिए, जब भी ऐसे सवाल आते हैं बाबू, तो हमेशा एम वन डी वन बराबर एम टू डी टू पर काम करते हैं। देखिए, होता है एम वन डी वन बराबर एम टू डी टू। जानते हैं एम का मतलब आदमी, औरत, लड़का सब कुछ हो, डी का मतलब डे होता है। कितनी औरतें हैं? 20। तो हम कहेंगे बीस डब्लू गुणते कितना दिन है? 16 दिन है, तो यहाँ रखेंगे 16। कहेंगे सर आ गया। अब देखिए कितने आदमी हैं? 16, तो 16 यम हो जाएगा। और कितना दिन है? तो 15 दिन है, तो यहाँ 15 रखेंगे। जो कटता है कटा देते हैं। देखिए 16 से 16 कट जाएगा, पांच चौके 20 हो जाएगा और पांच तिहाई 15 हो जाएगा। कहेंगे गुरुजी चार डब्लू हुआ और यहाँ से कितना हुआ? 3 यम हो गया। अब आपको पता होना चाहिए कि साजन मेरा कहाँ है? उस पार है, यानी कि एम का मान 4 होगा और डब्लू का मान कितना होगा? 3 होगा। तो यहाँ देखें आदमी की कार्यक्षमता और औरत की कार्यक्षमता, तो पहले आदमी की कार्यक्षमता रखेंगे 4 और औरत की कार्यक्षमता रखेंगे 3, और फाइनल उत्तर जानते हैं 4 संबंधे 3, यही उत्तर है। 4 संबंधे कितना? 3, यही उत्तर है। उम्मीद करते हैं आपको हमारी बातें समझ में आ गई होगी। इसी आधार पर एक सवाल और हम लगाते हैं, हम लोग चलते हैं बाबू, बहुत सवाल आएंगे, पढ़िए। कह रहा है कि दो पुरुष एक कार्य को एक्स दिनों में करते हैं। डायरेक्ट बाबू देखिए, दो पुरुष यानी कि टू एम हो गया, कितने दिन में करते हैं? एक्स दिनों में करते हैं, या एक्स हो जाएगा। एक्स वाई से भड़का नहीं जाता है, समझ जाइए। कह रहा है लेकिन वाई महिला वही कार्य को, यानी कि वाई डब्ल्यू, महिला कोड क्या लिखते हैं? डब्ल्यू, कितने दिनों में? तीन दिनों में कर सकती हैं, यहाँ तीन हो जाएगा। तदनुसार कह रहा है कि एक पुरुष और एक महिला, यानी कि एक पुरुष और एक महिला। अब ध्यान से समझिएगा, समझाने की कोशिश करते हैं। देखिए यहाँ मैन है, क्या है? मैन है, तो मैन का मान यहाँ देखिए वाई है और यहाँ थ्री है, तो हम लिख सकते हैं थ्री वाई, यानी कि मैन का मान हो गया कितना? थ्री वाई। अब देखिए यहाँ बचा ओमैन, ओमैन का मान यहाँ टू है और यहाँ एक्स है, तो कह देंगे टू एक्स। देखिए कितना आसान है और जो ऑप्शन में देखिएगा वही उत्तर होगा। तो जानते हैं किसमें दिख रहा है, ऑप्शन नंबर कौन सा? बी में, थ्री वाई टू एक्स। देखिए कितना आसान है। बच्चे क्या कर देते हैं, अक्सर एग्जाम में छोड़ देते हैं, कहते हैं कि अरे यार पता नहीं कितना कठिन था। कठिन कुछ नहीं है, बस आप मेरे साथ लगातार लगे रहिए, हर एक चीजें आसान होती जाएगी आपके लिए। अगला प्रश्न लेते हैं, ये सवाल देखिए, कह रहा बाबू कि दस महिलाएँ किसी कार्य को छह दिनों में पूरा कर सकती हैं। बहुत अच्छा। छह पुरुष उसी कार्य को पाँच दिनों में पूरा कर सकते हैं। आठ बच्चे उसी कार्य को पंद्रह दिनों में पूरा कर सकते हैं। तो एक महिला, एक पुरुष और एक बच्चे की कार्य क्षमता का अनुपात बताइए। कितना आसान सवाल है। देखिए दस महिलाएँ छह दिनों में, तो हम बोल सकते हैं दस डब्लू पता है गुणते छह, कहेंगे सर आ गया। आगे की पॉइंट देखिए, कह रहा है कि छह पुरुष उसी कार्य को पाँच दिनों में, यानी कि छह मैन गुणते कितना हो जाएगा? पांच। कहेंगे सर ये भी बातें क्लियर है, बराबर। अब आगे देखिए, कह रहा है कि आठ बच्चे उसी कार्य को पंद्रह दिनों में, आठ बच्चे उसी कार्य को पंद्रह दिनों में, यानी कि आठ बी गुणते कितना हो जाएगा? पंद्रह हो जाएगा। कहेंगे सर आ गया। समझ पाए? अब बातें को एकदम बढ़िया से समझाते हैं, जो बच्चे कमजोर हैं वो भी समझने की कोशिश करें। इसका गुणा इसमें होगा तो कहेंगे साठ डब्लू बराबर, जानते हैं इसका गुणा इसमें होगा छह पाँचे तीस यम हो जाएगा। कहेंगे सर बहुत अच्छा। इसका गुणा इसमें होगा पंद्रह आठे एक सौ बीस बी हो जाएगा। कहेंगे सर ये भी बातें हमको समझ में आ रही है। अब जो कटता है सब कटा देते हैं। देखिए जीरो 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 सब कट जाएगा। यहाँ देखें ये सब छह है, तीन है, बारह है, तो सबसे छोटा अंक तीन है, तो तीन से कटाएँगे। देखिए तीन दूना के छह, तीन एकम तीन और तीन चौके बारह। समझ पाए बाबू? अब हम करते क्या है कि इसको उल्टा कर लेते हैं। क्या कर लेते हैं? उल्टा, क्योंकि बराबर है तो इसके नीचे एक रख सकते हैं, इसके नीचे एक, इसके नीचे एक। दो बटा एक का उल्टा आप कहेंगे गुरुजी एक बटा दो होगा। एक बटा एक का उल्टा एक बटा एक होगा।
ये चार बटा एक का उल्टा एक बटा चार होगा। जानते हैं एलसीएम कितना हुआ? तो कहेंगे गुरुजी चार होगा। यहाँ दो बार जाएगा, यहाँ चार बार जाएगा और यहाँ एक बार जाएगा और ये खत्म हो गया। फाइनल उत्तर जानते हैं, दो संबंध है चार संबंध है एक, option number C. Option number कौन सा? सी। समझ पाए बाबू? दूसरी बात, ये तो था एक तरीका। दूसरा तरीका क्या होता है उसको भी हम समझा देते हैं। जो चीजें आपको पता है कठिन लगती है उस पर बार-बार उसको प्रैक्टिस करिए और उसको लगाने की कोशिश करिए। जो चीजें आपको कठिन लगती है वही चीजें आपको आसान हो जाएगी। देखिए तीन दूना के छह हुआ, तीन एकम तीन हुआ और तीन चौके बारह हुआ। अब जानते हैं, पता है बाबू, पता है यदि मुझे इसका मान निकालना होगा तो इन दोनों का गुणा करेंगे तो कहेंगे गुरुजी चार एकम चार। पता है इसका मान निकालना होगा तो इन दोनों का गुणा करेंगे, चार दूना के आठ। पता है इसका मान निकालना होगा तो इसका गुणा इसमें करते हैं, दो एकम दो। अब इसको कटा सकते हैं, दो एकम दो, दो चौके आठ, दो दूना के चार। देखिए दो संबंध चार संबंध एक आया कि नहीं आया। तो एक सवाल लगाने के कई तरीके हैं, जो आपको अच्छा लगता है वैसे आप लगा सकते हैं, जो आपको अच्छा लगता है वैसे आप लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए वही सवाल फिर आ गया, कह रहा है बारह पुरुष और छह लड़के किसी कार्य को, तो देखिए यहाँ आ गया और, और का मतलब होता है प्लस। देखिए हो जाएगा बारह यम प्लस छह लड़के यानी कि सिक्स बी कितने दिन में करते हैं? तो कहेंगे गुरुजी ये करते हैं गुरुजी चार दिनों में, तो यहाँ हो जाएगा चार बराबर। अब देखिए फिर कह रहा है कि चार पुरुष और चौदह लड़के, यानी कि हम बोल सकते हैं चार यम प्लस चौदह बॉय कितने दिन में करते हैं? तो कहेंगे गुरुजी आठ दिन में करते हैं, तो यहाँ हो जाएगा आठ। अब ध्यान से समझिएगा, इसको कटा सकते हैं, चार एकम चार और चार दूना कितना आठ। समझ पाए बाबू? अब इसका गुणा इसमें करते हैं तो ये हो जाता है बारह यम। एकदम आराम आराम से समझाते हैं बाबू। इसका गुणा इसमें करते हैं तो सिक्स बी हो जाता है। अब देखिए इसका गुणा इसमें करते हैं तो दो चौके आठ यम हो जाता है और दो का गुणा इसमें करते हैं तो चौदह दूना के अट्ठाईस बी हो जाता है। कहेंगे सर आ गया। अब देखिए बारह एम में से आठ यम जाएगा तो आप कहेंगे गुरुजी हाँ चार यम आएगा। मैं भी कहूंगा बहुत अच्छा बाबू। अब पता है ये प्लस है तो उधर जाकर माइनस हो जाएगा, अट्ठाईस में से छह जाएगा तो बाईस आ जाएगा, बाईस बी हो जाएगा। जानते हैं यम का मान बाईस होगा, कितना होगा? बाईस होगा।
बी का मान कितना होगा? चार होगा। अब इसी को हम कटा देते हैं और जैसे ही कटाते हैं बाबू तो ये दो से कटेगा। किससे कटेगा? दो से। ये ग्यारह हो जाएगा और ये हम लोगों का दो हो जाएगा। फाइनल उत्तर ग्यारह संबंधे दो, यही उत्तर है। समझ में आ गया? ऐसे बनाते हैं बाबू। कहते हैं बाबू कि जिंदगी को यदि सीखना है, जिंदगी को यदि समझना है, जिंदगी में आगे बढ़ना है तो मेहनत करना पड़ेगा। और मैं एक बात एकदम गारंटी के साथ कह देता हूं कि जो मेहनत किया है और जो मेहनत करता है, जिंदगी में उसको कभी निराशा हाथ नहीं लगती है। ये एक बात ख्याल कर लीजिएगा। दुनिया क्या कहती है, दुनिया क्या नहीं कहती है, इसको बिल्कुल नहीं सोचना है। जिस दिन आप कामयाब होते हैं, सबका कहना, सबका कहना सब खत्म हो जाता है। और एक बात और, कामयाब होना बहुत जरूरी है, क्योंकि उम्मीद लगाकर माँ बाप बैठे हैं। ये बात एकदम दिमाग बैठा लेना बाबू, और मेहनत करिए, ठीक है। शिकायत मत करिए कि मेरे पास संसाधन नहीं है, मैं क्या करूं, ये वो फलान ठेकान, कुछ नहीं किया जाता है, लड़ा जाता है हालातों से। अब ध्यान से सुनिए, फिर वही सवाल आ गया। देखिए मैंने बताया ना कि एक तरह के तीन चार क्वेश्चन हम कराएंगे ताकि अब ऐसा सवाल ना दिक्कत हो सके आपको। देखिए बारह पुरुष हैं, बारह यम लिख दीजिए, प्लस सोलह लड़के हैं तो यहाँ सोलह बी रख दीजिए। समझ पाए कितने दिन में करते हैं? तो कहेंगे गुरुजी पांच दिन में करते हैं, यहाँ हो जाएगा पांच। बहुत अच्छा। तेरह पुरुष और चौबीस लड़के हैं तो यानी कि तेरह यम अब प्लस चौबीस बी हो जाएगा। और जानते हैं ये कितने दिन में करते हैं? तो ये करते हैं चार दिन में। कितने दिन में? तो यहाँ रखेंगे चार। अब जानते हैं बाबू यहाँ पांच है और यहाँ चार है, कटने का कोई सवाल नहीं है, तो कोई बात नहीं, गुणा कर दीजिए। देखिए बारह पाँचे साठ, इधर देखें तेरह चौके बावन, साठ में से बावन जाएगा तो आठ यम आएगा। अब पता है कैलकुलेशन थोड़ा तेज करने की कोशिश करिए, लिखने की भी कोशिश कम करिए। सोलह पाँचे अस्सी, चौबीस चौके छियानवे, छियानवे में से अस्सी जाएगा सोलह आ जाएगा। कहेंगे गुरुजी ये आठ से कट जाएगा, आठ एकम आठ, आठ दूना के सोलह, साजन मेरा उस पार है, एम की वैल्यू दो है और बी की वैल्यू एक है। फाइनल उत्तर दो संबंधे एक, यही उत्तर।
नहीं समझ में आएगा कोई बात नहीं है बाबू, मुझे दोबारा कहिएगा, मैं जरूर बताऊंगा। लेकिन हाँ, ध्यान से देखेंगे, गौर से देखेंगे तो कोई भी समस्या आपके जीवन में नहीं आएगी। मैं लिखित रूप से गारंटी दे देता हूं। कह रहा है पांच पुरुष तथा दो स्त्रियां एक साथ मिलकर प्रति घंटा एक कार्य तथा एक स्त्री द्वारा एक साथ किए गए काम से चार गुना काम करते हैं, कर, कर सकते हैं। क्या बाबू? कर सकते हैं। तदनुसार एक पुरुष और एक स्त्री का काम का अनुपात बताइए। कितना आसान सवाल है, समझाते हैं। देखिए कह रहा पांच पुरुष और दो स्त्री तथा, तथा चाहे और प्लस ही होता है। देखिए पांच यम प्लस दो डब्लू, कहेंगे सर बहुत अच्छा, एक साथ मिलकर प्रति घंटा, क्या बाबू? प्रति घंटा, प्रति घंटा का मतलब होता है एक बराबर। इधर देखें कह रहा कि एक पुरुष तथा एक स्त्री, तो हम बोल देंगे one M plus one W, one क्या डब्लू हो गया। एक साथ किए गए काम से चार गुना काम कर सकते हैं। कितना गुना? चार गुना काम कर सकते हैं। ध्यान से समझिए, यहाँ कुछ नहीं है तो मानेंगे समय एक। अब देखिए ध्यान से, अब पता है थोड़ा सा और लेवल में आप जाएंगे तो होता है मित्र एम वन डी वन बटे में पता है डब्लू वन बराबर एम टू डी टू बटे में डब्लू टू होता है। समझ पाए? तो अब ध्यान से सुनिए, देखिए लिखा गया चार गुना काम, मतलब पहले एक काम था तभी तो चार गुना काम होगा। चार कहेगा दो गुना काम तो दो, तो देखिए यहाँ एक रखेंगे और यहाँ पर हम क्या रखेंगे, चार रखेंगे। कहेंगे सर बहुत अच्छा, क्या बाबू बहुत अच्छा, सही रहा। अब जैसे ही इसको हम सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, देखिए इसका गुणा इसमें होगा तो कहेंगे चार पाँचे बीस यम प्लस चार दूना के आठ डब्लू बराबर, बाबू इधर इसको गुणा करिएगा, क्या बाबू इसको गुणा करिएगा, या एक काम हम लोग यहाँ पर मिस्टेक कर रहे हैं, जानते हैं ये न चार गुना काम करते हैं तो इसमें आप चार से गुणा कर दीजिएगा। तो देखिए पांच यम प्लस टू डब्लू बराबर इधर देखें ये हो जाएगा चार यम अब प्लस चार डब्लू हो जाएगा। कहेंगे सर आ गया। देखिए पांच यम में से चार एम जाएगा तो यम बचेगा, कहेंगे सर बहुत अच्छा। चार डब्लू में से दो डब्लू जाएगा तो दो डब्लू बचेगा। और जानते हैं समझने के लिए यहाँ एक रख देंगे, एम का मान दो और डब्लू का मान एक, मतलब दो संबंध है एक। ठीक है, थोड़ा सा कैलकुलेशन यहाँ पर हम लोग थोड़ा सोच गड़बड़ कर दिए। काम से चार गुना काम, पहले एक काम था अब चार काम था, हल कर देंगे उत्तर आ जाएगा।
चलिए अगला सवाल लेते हैं। ये तो जबरदस्त क्वेश्चन है बाबू, बहुत जबरदस्त, आउटस्टैंडिंग, बहुत लाजवाब बाबू। कह रहा है कि पांच पुरुष और आठ महिलाएं किसी काम को चौंतीस दिनों में पूरा कर सकती हैं। देखिए पांच यम प्लस आठ ओमैन और लिखा गया चौंतीस दिनों में कर सकती हैं, गुणते चौंतीस। कहेंगे सर बहुत अच्छा। अब आगे समझिएगा, आगे समझिएगा। कह रहा है बाबू आगे का पॉइंट देखें, चार पुरुष और अट्ठाईस अठारह महिलाएं, यानी कि चार मैन प्लस अठारह ओमैन, पता है कितना दिन मित्र? तो आप कहेंगे गुरुजी अट्ठाईस दिन। यहाँ हो, हो जाएगा अट्ठाईस। कहेंगे सर बहुत अच्छा। अब हम इसको कटा सकते हैं। देखिए दो से कटाते हैं तो ये सत्रह बार में कटेगा और ये कटेगा चौदह बार में कटेगा। समझ पाए? अब देखिए, देखिए सत्रह का गुणा पांच में होगा, सत्रह पाँचे पचासी, इसका गुणा इसमें होगा तो चौदह चौके छप्पन होगा। समझ पाए? चौदह चौके छप्पन, पचासी में से छप्पन को हम घटा देंगे, पचासी में से हम छप्पन को घटा देते हैं। जैसे ही घटाएंगे तो मुझे लगता है कि उनतीस आएगा। कितना आएगा? उनतीस आएगा। तो हम बोल सकते हैं उनतीस यम बराबर उनतीस यम हो गया बराबर। इधर देखें इसका गुणा इसमें करेंगे सत्रह आठे एक सौ छत्तीस होता है, इसका गुणा इसमें हो जाएगा तो देखें चौदह आठे अठारह चौक बहत्तर को दो आएगा, हाथ में लगा सात, अठारह कम अठारह, अठारह सात पच्चीस हो जाएगा, क्योंकि इसका गुणा इसमें करिए चाहे इसमें गुणा करिए एक ही बात होता है। और इसका गुणा इसमें करते हैं एक सौ छत्तीस आ जाएगा। और जैसे ही माइनस करते हैं तो आप कहेंगे गुरुजी एक सौ सोलह आएगा डब्लू के साथ। ठीक है, माइनस कर लीजिएगा, एक सौ सोलह आएगा। अब इसको हम कटा सकते हैं, ध्यान दीजिएगा, उनतीस से कम उनतीस, उनतीस चौके एक सौ कितना हुआ सोलह। अब आपको समझ में आ गया कि जहां एम दिखेगा वहां चार लगेगा और जहां डब्लू दिखेगा वहां पर क्या रखेंगे, एक रखेंगे। सवाल खत्म हो गया। तो पता है यही मान हम यहाँ रखते हैं, यहाँ पर तो देखिए पांच हो गया, यम, यम का मान कितना निकाले हैं चार, तो यहाँ चार रखेंगे, प्लस आठ गुणते डब्लू। अब बताइए डब्लू का मान कितना है, एक है।
डब्लू का मान कितना है, एक है। डब्लू का मान कितना है, एक है। और गुणते बाबू ये सत्रह नहीं रखेंगे, पहले वाला रखेंगे, चौंतीस ही रखेंगे। अब पूरे के बटा में अब लास्ट में आएंगे। देखिए इधर कह रहा है बाबू कि तीन पुरुष और पांच महिलाएं, यानी कि तीन पुरुष का मान कितना निकाले हैं, चार प्लस पांच, और महिला का मान क्या निकाले हैं, तो महिला का मान एक निकाले हैं। तो देखिए तीन चौके बारह, अब पांच एकम पांच, बारह पांच सत्रह हो जाएगा। नीचे हम सत्रह रखेंगे, सत्रह दुना के चौंतीस हो जाएगा। कहेंगे सर आ गया। देखिए पंचौ के बीस, आठ एकम आठ, बीस आठ अट्ठाईस, अट्ठाईस दुना के छप्पन, सवाल खत्म। पता है ये वर्किंग टाइम का सबसे बेहतरीन, सबसे कठिन और सबसे तगड़ा सवाल है। समझ पाए? एक बार और हम इस सवाल को बताते हैं ताकि पता है, ताकि आपको दिक्कत न हो सके बाबू। एक बार और हम समझाते हैं, बिल्कुल आप घबराइए मत, बिल्कुल आप घबराइए मत। देखिए पांच पुरुष हैं और आठ वुमेन है, तो हम कहेंगे पांच यम प्लस आठ वोमेन और लिखा होगा चौंतीस दिन, गुणते चौंतीस हो जाएगा। समझ पाए बाबू? आगे बढ़िए। कह रहा है कि चार पुरुष और अठारह महिलाएं, यानी कि चार मैन प्लस अठारह वोमेन। समझ पाए बाबू कितने दिन में? तो ये करते हैं अट्ठाईस दिनों में, तो यहाँ हो जाएगा अट्ठाईस हो जाएगा। मैंने इसको कटाया था बाबू, सत दो से सत्रह बार में कटा और दो से कटाए थे तो चौदह बार में कटा था। बाबू जानते हैं इसका गुणा मैंने इसमें किया था और इसका गुणा इसमें किया था, तो सत्रह पाँचे पचासी हुआ था, चौदह चौके छप्पन घटाए थे। आपका आपका कितना बाबू, आपका उनतीस एक्स आया था, उनतीस यम आया था। कितना आया था? उनतीस यम आया था, बराबर। इसका गुणा इसमें किए थे और इसका गुणा इसमें किए थे, हल किए थे, तो एक सौ सोलह डब्लू आया था। अब हम बताए थे बाबू कि इसको हम इससे कटाते हैं, उनतीस एकम उनतीस, उनतीस चौके एक सौ सोलह। यम की वैल्यू चार है और डब्लू का मान कितना है, एक है। अब हम यम का मान यहाँ पे पर भी रख सकते हैं, चार गुणते, अब देखिए यम का मान चार है तो चार हो जाएगा, प्लस अठारह गुणते एक, अठारह गुणते डब्लू, डब्लू का मान एक है, हो गया, गुणते यहाँ पर हम रखेंगे कितना, अट्ठाईस रखेंगे। समझ पाए बाबू? अट्ठाईस रखेंगे, चौदह नहीं, क्योंकि पहले वाला मान रखते हैं। यहाँ तीन पुरुष हैं और पांच महिलाएं, तो तीन पुरुष का मान बताइए, पुरुष का मान कितना है, तो पुरुष का मान निकाले हैं चार।
प्लस, ठीक है, ओमैन का मान पाँच है और यहाँ रखेंगे एक, क्योंकि ओमैन का मान एक है, इसका मान बारह और इसका मान पाँच, तो बारह पाँच सत्रह हो जाएगा। इधर देखिए चचऊ के सोलह अठारह में का अठारह, सोलह और अठारह जोड़ते हैं तो चौंतीस आता है, सत्रह दूना के चौंतीस, अट्ठाईस दूना के छप्पन, ऑप्शन नंबर सी यही उत्तर है। देखिए कितना आसान है, बस वही बात है, प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। जितना प्रैक्टिस करेंगे उतना आप परफेक्ट होते जाएंगे, बेहतर होते जाएंगे। और पता है अभ्यास इंसान को परिपूर्ण बना देता है, और कोई उपाय नहीं है, और कोई उपाय नहीं है आपको परिपूर्ण होने का। कह रहा पढ़िए, दो पुरुष और सात महिला अट्ठाईस दिन में पूरा करती हैं। देखिए दो एम प्लस सात ओमैन कितने दिन में करती हैं? अट्ठाईस दिन में करती हैं, तो यहाँ अट्ठाईस से मल्टीप्लाई हो जाएगा बराबर। फिर पढ़िए, छह पुरुष और सोलह महिला यानी कि सिक्स एम प्लस सोलह डब्ल्यू और कितने दिन में मेरे मित्र, तो यहाँ पर है कितना दिन, ग्यारह, तो यहाँ ग्यारह रखेंगे। समझ पाए? अब कोई दिक्कत नहीं है, ग्यारह से नहीं कटेगा, कोई बात नहीं है, हम गुणा करते हैं। देखिए अट्ठाईस दूना के छप्पन, ग्यारह छके छाछठ, छाछठ में से छप्पन को घटाएंगे तो दस यम आ जाएगा। कहेंगे सर आ गया, पता है इसका गुणा इसमें करते हैं तो देखिए सात आठे छप्पन को छह, सात दूना के चौदह में पांच जोड़ेंगे तो चौदह पांच उन्नीस आ जाएगा, यानी कि कितना बाबू, साता सात आठे छप्पन, पांच हो जाएगा, ठीक है। एक सौ, अब इसका गुणा इसमें करते हैं तो एक सौ छिहत्तर आता है, कर लीजिएगा, एक सौ कितना आता है छिहत्तर, घटाएंगे तो मुझे लगता है कि यहाँ जीरो बचेगा, यहाँ दो बचेगा, कंप्लीट हो जाएगा, बीस आ जाएगा। तो हम कह सकते हैं बीस डब्लू। अब ये भी समझ में आ गया कि जीरो से जीरो कट जाएगा, यम का मान दो होगा और डब्लू का मान एक होगा। जहां एम दिखेगा वहां दो रखेंगे और जहां डब्लू दिखेगा एक रखेंगे। समझ पाए? तो कोई बात नहीं है। अब हम यहीं पर काम करते हैं। देखिए यहाँ पर m की वैल्यू दो रखेंगे तो यहाँ दो रख दिए और w की वैल्यू एक रख देंगे, यहाँ एक रख देंगे। तो देखिए छह दूना के बारह और सोलह एकम सोलह, बारह सोलह अट्ठाईस हो जाएगा। और गुणते यहाँ कितना है ग्यारह बटे में। अब लास्ट में आते हैं, देखिए यहाँ पांच पुरुष हैं और चार महिलाएं हैं, तो m का मान यहाँ दो रखेंगे तो देखिए पांच दूना के दस, यहाँ पर w का मान एक, चार एकम चार, तो दस चार चौदह हो जाएगा और चौदह से ये दो बार में कटेगा और ग्यारह दूना के बाईस हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी।
अभ्यास करिए, प्रैक्टिस करिए, क्योंकि अभ्यास बहुत जरूरी है। पता है इसी आधार पर यह सवाल है, इसी आधार पर यह सवाल है। इसको एक बार और हम समझाते हैं। उसके बाद कुछ ऐसे सवाल होंगे जो आपको देंगे हम प्रैक्टिस करने के लिए। देखिए, चार पुरुष हैं, छह महिलाएं हैं, किसी काम को आठ दिन में करती हैं, दोनों में गुणा कर लीजिए। अब डायरेक्ट बनाने की कोशिश करिए। देखिए, आठ चौके बत्तीस यम प्लस आठ छक अड़तालीस डब्लू, समझ पाए? अब इधर देखें, यहाँ तीन पुरुष हैं, सात महिला हैं, दस दिन है। दस का गुणा तीन में करिए, दस तिहाई तीस यम प्लस दस साते सत्तर, यहाँ पर सत्तर डब्लू हो जाएगा। घटा दीजिएगा, घटाएंगे टू एम और इसको घटाइएगा, टू एम बराबर घटाएंगे ना तो बाईस आ जाएगा। कितना आ जाएगा? बाईस आ जाएगा। सत्तर में से अड़तालीस घटाइएगा, ये एक बार में कटेगा और ये ग्यारह बार में कटेगा। यम का मान ग्यारह है और डब्लू का मान एक है। यम का मान ग्यारह है और डब्लू का मान क्या है? एक है। यहाँ पर रखिए, देखिए रखेंगे तो चार गुणते पुरुष, पुरुष का मान कितना है? ग्यारह प्लस कितनी महिलाएं हैं? छह, और महिला लोगों का मान हम लोग कितना निकाले हैं? एक, यहाँ एक रखेंगे। गुणते मेरे भाई यहाँ देख लीजिए कितना है, कितना है? आठ है, कितना है? आठ है, तो यहाँ आठ रख देंगे। बटे में देखिए दस महिलाएं हैं तो दस गुणते महिला लोगों का मान कितना निकाले हैं? एक। देखिए ग्यारह चौक चौवालीस और छह पचास, तो ये हुआ पचास गुणते आठ बटे में दस, क्योंकि ये दस एकम दस होगा, कट जाएगा और फाइनल उत्तर पांच आठे चालीस, यही उत्तर। जंग को लड़िए, हालातों से मत भागिए। जो लड़ेगा वही जीतेगा बाबू, जो भाग जाएगा वो कैसे जीतेगा? कहा जाता है जो जो लड़ेगा वही रचेगा। ठीक है, ये देखिए चार पुरुष हैं, पांच महिलाएं हैं, किसी काम को दस दिन में, दोनों में गुणा कर लीजिएगा तो ये होगा दस चौके चालीस यम प्लस दस पाचे पचास डब्लू। कहेंगे सर बहुत अच्छा, इसका गुणा इसमें करिए, इसका गुणा इसमें करिए, तो आठ पाचे चालीस यम अब प्लस आठ चौके बत्तीस डब्लू हो जाएगा। जानते हैं बाबू इसको घटाएंगे चालीस चालीस कट जाएगा, मतलब जीरो गुणते यम बचेगा, मतलब कट गया, और ये बचेगा अठारह डब्लू बचेगा। तो हम कह सकते हैं कि यम का मान अठारह है, डब्लू का मान एक है। सवाल खत्म हो चुका है। खत्म होने का मतलब ध्यान से समझिए, यहाँ पर आते हैं, कितना यम है, कितना पुरुष है, चार, तो हम बोल सकते हैं चार गुणते यम की वैल्यू कितना है, अठारह, प्लस ओमैन का मान जीरो है, पांच गुणते जीरो, और सबका मान कितना है तो यहाँ दस है, यहाँ रखेंगे दस, पूरे के बटे में, पूरे के बटे में यहाँ देखिए आठ पुरुष और दस महिलाएं हैं, तो आठ गुणते पुरुष लोग का मान कितना है, अट्ठारह है, और महिला लोगों का मान तो जीरो है, लेकिन रखने के लिए, समझने के लिए रख देंगे, इनका मान जीरो, इसका मान जीरो। ये देखिए अठारह चौक बहत्तर हुआ और यहाँ देखिए दस हुआ और नीचे हो जाएगा एक सौ अस्सी। अब ये जीरो से जीरो कट जाएगा और अठारह से भाग करेंगे बहत्तर में, चार दिन उत्तर आ जाएगा। कुछ नहीं है बाबू, कुछ नहीं है, बहुत आसान है, बहुत ज्यादा आसान है, ठीक है, भड़कने की कोई जरूरत नहीं है। उसी आधार पर ये सवाल है, आप जरूर बनाइएगा, ठीक है। और ये पता है इसका जो लिंक होगा इस पीडीएफ का टेलीग्राम के नीचे मिल जाएगा, ठीक है। ये वीडियो जो यहाँ पर अपलोड होगा ना, उसके नीचे डिस्क्रिप्शन रहेगा, उसके नीचे मिल जाएगा, जरूर सॉल्व करिएगा ये क्वेश्चन, ठीक है। इसके बाद ये क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन एक कार्य को पंद्रह पुरुष बीस दिनों में कर सकते हैं, जबकि उसी कार्य को चौबीस महिलाएं बीस दिनों में कर सकती हैं, तो दस पुरुष और अठारह आठ महिलाएं उसी काम को कितने दिन में करेंगे? ये थोड़ा सा अलग है। देखिए पंद्रह पुरुष बीस दिन में, यानी कि पंद्रह यम गुणते बीस हो जाएगा। कहेंगे सर बहुत अच्छा। यहाँ देखिए जबकि चौबीस महिलाएं बीस दिन में करती हैं, यानी कि चौबीस डब्लू गुणते बीस हो जाएगा। कहेंगे सर मुझे तो बहुत अच्छे से समझ में आ गया, इतना इतना मुझे अच्छे से समझ में आ गया। तब हम करेंगे क्या कि देखिए बीस से बीस कटा देंगे। कहेंगे सर बहुत अच्छा, तीन तीन से कटाएंगे, तीन पाँचे पंद्रह हो जाएगा, तीन वाठे चौबीस हो जाएगा, मतलब यम का मान आठ हो गया और डब्लू का मान कितना हो गया, पांच हो गया। समझ पाए? अब यही मान हम कहीं पर भी रख सकते हैं, इन्हीं दोनों को रखते हैं। जैसे ही रखेंगे तो देखिए पंद्रह गुणते यम, पुरुष, पुरुष है ना, पुरुष का मान बोल दीजिए आठ है, तो यहाँ आठ रखेंगे, गुणते कितना हो जाएगा बीस, बटे में लास्ट वाली लाइन पर आते हैं, लास्ट वाली लाइन पर इधर देखिए दस पुरुष और आठ महिलाएं, पुरुष का मान कितना है आठ, तो यहाँ आठ से गुणा हो जाएगा। महिला का मान कितना है पांच, तो यहाँ पांच से गुणा हो जाएगा। तो देखिए आठ पांचे चालीस और दस वाठे अस्सी, और यहाँ लिखा है और, और चाहे हो चाहे तथा हो प्लस होता है, तो दोनों को जोड़ेंगे एक सौ बीस आ जाएगा। कितना आ जाएगा, एक सौ बीस आ जाएगा। अब देखें पंद्रह आठे एक सौ बीस होता है, आठ से आठ खत्म हो जाएगा और फाइनल उत्तर बीस आ जाएगा। तो ये पहला तरीका था।
इस तरीका से हम लोग इस सवाल को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। दूसरा तरीका मैं बता देता हूं, जो आपको अच्छा लगता है उसको सॉल्व करिए, कोई आपत्ति नहीं है, उत्तर सेम आएगा बाबू, सेम आएगा। देखिए दो खाना बना लेंगे, क्यों बनाएंगे? क्योंकि एक में पुरुष रखना है, एक में महिला। पंद्रह पुरुष है बीस दिन, यानी कि पंद्रह यम गुणते बीस रखेंगे। कहेंगे सर बहुत अच्छा। यहाँ देखिए चौबीस महिलाएं हैं, बीस दिन है, यानी कि चौबीस डब्लू गुणते बीस हो जाएगा। कहेंगे सर बहुत अच्छा। लास्ट में बोला है कि दस पुरुष, तो पुरुष का मान इधर रखिए, दस यम रखिए, ठीक है, और ओमैन का मान इधर रखिए, आठ ओमैन हो जाएगा। तो देखिए जीरो से जीरो कट जाएगा, अतिरिक्त के चौबीस हो जाएगा। इधर देखिए पंद्रह दूना के तीस, आदमी लोगों का मान तीस है, बीस तिहाई साठ, औरत लोगों का मान साठ है। जानते हैं एलसीएम साठ होगा, यहां से दो बार में जाएगा और यहां से एक बार में जाएगा, और पता है इन दोनों को जोड़ देते हैं और टोटल वर्क कितना है साठ और बटे में तीन, और साठ बटे तीन को क्या लिखते हैं बीस। यही उत्तर है। दो तरीका है, और भी तरीका होगा क्योंकि मंजिल एक है, पहुंचने के तरीके अलग-अलग है। समझ पाए? तो और भी तरीका होगा, जो आपको अच्छा लगता है जरूर आप बनाइए, बट बनाइए जरूर बाबू, बनाइए जरूर। ये भी वही काम है, बारह आदमी दस दिनों में एक काम को पूरा कर सकते हैं, बीस महिलाएं बारह दिनों में काम को पूरा कर सकती हैं। आठ पुरुषों और चार महिलाओं ने काम करना शुरू किया, नौ दिनों के बाद दस और महिलाएं उनके साथ जुड़ गई। बचे हुए काम को पूरा होने में अब कितना दिन समय लगेगा? कितना बेहतरीन, कितना लाजवाब सवाल है। देखिए कह रहा है कि बारह आदमी दस दिनों में एक काम को पूरा कर सकते हैं। देखिए बारह यम गुणते कितना दिन है दस, कहेंगे सर आ गया। फिर कह रहा है कि बीस महिलाएं उसी कार्य को बारह दिनों में पूरा कर सकती हैं, यानी कि बीस ओमैन कितने दिन में कर सकती हैं? बारह दिन में, तो यहां हो जाएगा बारह। देखिए बारह से बारह कट जाएगा, जीरो से जीरो कट जाएगा। अब हम कह सकते हैं कि यम का मान दो है और डब्लू का मान एक है, ठीक है। यम का मान दो है और डब्लू का मान क्या है? एक है। अब यहीं पर हम आगे का कार्यक्रम जारी करेंगे, ध्यान से समझिए। हाँ ध्यान से, पहली लाइन लीजिए, बारह आदमी दस दिनों में करते हैं, यानी कि बारह यम बारह क्या बाबू? यम। और यम का मान हम लोगों ने निकाल रखा है दो, तो यहाँ हम रखेंगे दो और गुणते कितने दिन में करते हैं? तो दस दिन में करते हैं, यहाँ हो जाएगा दस। कहेंगे गुरुजी बारह दूना के चौबीस में दस का गुणा होगा तो दो सौ चालीस, मतलब मेरे पास काम कितना दिन का है? दो सौ चालीस दिन का। आगे बढ़िए, कह रहा है कि आठ पुरुषों और चार महिलाओं ने काम करना शुरू किया और नौ दिनों के बाद, कितने दिनों के बाद? नौ दिनों के बाद। तो ध्यान से सुनिए, आठ पुरुष यानी कि आठ और पुरुष का मान कैपेसिटी कितनी है? दो। देखिए एम की वैल्यू कितनी है? दो। चार महिला प्लस महिला लोगों की कैपेसिटी कितनी है? एक। कि, कहां से एक है? तो देखिए डब्ल्यू का मान एक ही ना है। और ये कितना दिनों तक काम शुरू करती हैं? नौ दिनों के बाद, मतलब इतने लोग नौ दिन काम किए। तो ध्यान से समझिए, आठ दूना के सोलह और चार एकम चार, सोलह चार बीस और नौ दिन काम किए तो बीस नामा एक सौ अस्सी काम हो गया। तो कहेंगे मेरे भाई गुरुजी काम था तो दो सौ चालीस, काम हो गया एक सौ अस्सी, तो बचेगा कितना गुरुजी? साठ काम और बचेगा। और पता है कितनी महिलाएं जुड़ गई? तो दस और महिलाएं जुड़ गई। तो ध्यान से समझिए, देखिए इतने लोग तो रहबे करेंगे, इतने लोग रहबे करेंगे, प्लस दस महिलाएं और आ गई और महिला लोग की कैपेसिटी एक है। तो देखिए इसका मान सोलह, इसका मान चार, बीस, अब बीस और दस कितना हो जाएगा? तीस। अब टोटल तीस लोग हो जाएंगे, तीस लोगों की कैपेसिटी हो जाएगी। और जैसे ही तीस से भाग करेंगे तो तीस दूना के साठ, यानी कि शेष काम कितने दिन में होगा? दो दिन में। टोटल पूछता है तो पहले नौ दिन हुआ था, दो दिन और हुआ, तो नौ दुई नौ और दो ग्यारह दिन, टोटल ग्यारह दिन होगा। और शेष पूछा है, आप बताएंगे गुरुजी दो दिन होगा। कितने दिन होंगे? दो दिन होंगे। हमारी बातें समझ में आ रही होगी, सही रहा। इसी आधार पर यह सवाल है, आप मुझे जरूर बताइएगा बाबू। ठीक है, वही सवाल है कि दो पुरुष तीन लड़के एक काम को अठारह दिन में करते हैं, तीन पुरुष दो लड़के उसी कार्य को पंद्रह दिनों में करते हैं, तो चार पुरुष और दो लड़के मिलकर कितने दिनों में करिएगा? देखिएगा एनटीपीसी का मेंस का क्वेश्चन है बाबू, जरूर सॉल्व करिएगा, जरूर सॉल्व करिएगा। सेकेंड शिफ्ट का है, नहीं आएगा कोई बात नहीं है, मैं हूं आपके साथ। आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं इस नंबर पर। इस क्वेश्चन को नहीं बना पाइएगा तो हमको कहिएगा, इस नंबर पर हमको व्हाट्सअप करिएगा nine six nine two nine two eight हो गया, nine six two eight nine two one one eight eight. इस नंबर पर हमको इस क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट भेजिएगा, हम आपको सॉल्व करके बताएंगे, या नेक्स्ट जब क्लास लेंगे तो उसमें फिर से इस क्वेश्चन को शामिल कर लेंगे।
उसी तरह से ये सवाल देखिए, ये भी सेम है बाबू। छह पुरुष आठ महिलाएँ इतने दिन में करती हैं, आठ पुरुष इतने महिलाएँ इतने, एक पुरुष अकेला काम करे तो कितने दिन में करेंगे? अब जरूर सॉल्व करिएगा बाबू, और हमें उत्तर का इंतजार रहेगा। ये भी उसी तरह का सवाल है। प्रैक्टिस बस, जितना प्रैक्टिस करेंगे, जितना लगाएँगे, आप जरूर लगा लीजिएगा। ठीक है, मैं आपको बताने के लिए तैयार हूं। ये भी सेम सवाल है, तीन पुरुष दो महिलाएँ इतने दिन में, दो पुरुष इतने दिन में, इतने दिन में। ये सब मैं पता है आपको प्रैक्टिस के लिए सवाल रखा हूं कि आप जरूर बनाएँगे। अभी देखिए वही वाला सवाल था, बारह पुरुष सोलह दिन में करते हैं, बत्तीस महिलाएँ बारह दिन में करती हैं। आठ पुरुषों और आठ महिलाओं ने एक साथ बारह दिनों तक कार्य किया, जिसके बाद महिलाओं ने कार्य छोड़ दिया और अन्य आठ अन्य पुरुष कार्य में शामिल हो गए। उन पुरुषों को शेष कार्य करने में कितना समय लगेगा? थोड़ा सा अलग है, मैं बताने की कोशिश करता हूँ, पीछे जैसा सवाल नहीं है, यदि रहता तो हम छोड़ देते <laughs> आप लोगों को लगाने के लिए। देखिए बारह पुरुष सोलह दिनों में करते हैं, यानी कि देखिए बारह यम गुणते सोलह, कहेंगे सर आ गया। आगे पढ़िए, बत्तीस महिलाएँ उसी काम को बारह दिनों में करती हैं, यानी कि बत्तीस ओमैन गुणते बारह। अब यहीं पर रुक जाते हैं, आगे सवाल नहीं पढ़ते। देखिए पहले तो बारह से बारह कटाएँगे, सोलह दूना के बत्तीस हो जाएगा। अब देखिए यम का मान दो है और डब्लू का मान एक है, तो हम कह देंगे एम और डब्लू, यानी कि यहाँ रखेंगे दो और यहाँ रखेंगे एक, यानी कि आदमी दो काम करता है तो औरत एक काम करती है। कह रहा है कि आठ पुरुषों और आठ महिलाओं ने एक साथ मिलकर बारह दिनों तक कार्य किया। अब ध्यान से समझिए, सबसे पहले पता करते हैं कितने दिन का काम है, तो काम कितने दिन का है समझिए। देखिए बारह यम है, बारह और यम का मान हम लोग कितना निकाले हैं, दो निकाले हैं, और यहाँ है बाबू कितना, सोलह, तो टोटल कितना हो जाएगा, तो आप कह सकते हैं देखिए सोलह दूना के बत्तीस। हर एक चीज हम लिख लिख के समझा रहे हैं कि जो बच्चा कमजोर होगा वो भी सीख जाएगा। बारह दूना के चौबीस, बारह तीन छत्तीस और दो अड़तीस, यानी कि तीन सौ चौरासी दिन का काम है। कितने दिन का काम है? तीन सौ चौरासी दिन का काम है। अब आगे पढ़िए, कह रहा है कि आठ पुरुष और आठ महिलाएँ, तो ध्यान से समझिए, आठ पुरुष प्लस आठ महिला, तो आपको मालूम है कि पुरुष का मान दो निकाले हैं और महिला का मान एक, तो देखिए आठ दूना के सोलह, आठ एकम आठ, सोलह और आठ चौबीस, कितना हो जाएगा चौबीस, और गुणते कितना दिन, तो बारह दिन में।
तो इसका गुणा हम इसमें कर देंगे तो ये हो जाएगा बारह दूना के पर चौक अड़तालीस को आठ और बारह दूना के चौबीस और चार अट्ठाईस, मतलब दो सौ अट्ठासी आ जाएगा। माइनस कर लीजिएगा क्योंकि टोटल इतना काम था इतना हो गया। ये चौदह में से आठ जाएगा छह हो जाएगा, ये इसको दे देगा सत्रह में से आठ जाएगा नौ हो जाएगा, छियानवे आ जाएगा। अब पूरे के बटा में ध्यान से समझिएगा, जिसके बाद महिलाओं ने काम करना छोड़ दिया, मतलब कितनी महिलाएं थी? आठ महिला थी, सब महिला भाग गई, सब भाग गई, सब नैहर भाग गई कि हम नहीं काम करेंगे, हमारे बस की बात नहीं है। अब देखिए यहाँ पर आठ पुरुष बचे और फिर आठ अन्य पुरुष आ गए। आठ और आठ कितने हो जाएंगे? सोलह हो जाएंगे। और एक आदमी की कैपेसिटी कितनी है? दो है। तो आप कहेंगे गुरुजी सोलह छके छियानवे होगा और दो तिहाई छह होगा, यानी कि गुरुजी सवाल का उत्तर कितना दिन? तीन दिन आएगा। कितना आसानी से हम लोग लगा दिए, भड़कना नहीं है, भड़केंगे काम गड़बड़ा जाएगा बाबू, भड़कना नहीं है। इसी तरह से ये सवाल है, ये सवाल है, जरूर आप बनाइएगा, ठीक है। कह रहे हैं पंद्रह पुरुष या पच्चीस महिलाएं। अब देखिए या वाला सवाल आ गया, या वाला अभी तक नहीं बताए हैं। देखिए या का मतलब होता है बराबर, तो देखिए पंद्रह यम बराबर पच्चीस डब्लू, कितना डब्लू बाबू? पच्चीस डब्लू। देखिए पांच तिहाई पंद्रह होगा, पांच पाँचे पच्चीस होगा। कहेंगे गुरुजी यम का मान पांच होगा और डब्लू का मान कितना होगा? तीन होगा। सवाल खत्म। किसी एक को उठाइए, किसी एक को। हम देखिए पंद्रह पुरुष लेते हैं, तब पंद्रह और पुरुष लोग का मान कितना है? पुरुष लोग का मान कितना है? पांच है। और गुणते, अब इनसे नहीं मतलब है, अब इस पर डायरेक्ट आ जाइए, कितना दिन है? बाईस दिन है। अब लास्ट लाइन पर आइए, नौ पुरुष और अठारह महिलाएं, नौ और गुणते पुरुष का मान कितना है? पांच है। तो कहेंगे गुरुजी नौ पाँचे पैंतालीस, अठारह महिला हैं, अठारह गुणते तीन है, तो अठारह तिया चौवन हो जाएगा। और दोनों को जोड़ लेंगे, जैसे ही जोड़ते हैं बाबू तो पाँच चार नौ होगा और पाँच चार नौ होगा, निन्यानवे हो जाएगा। कितना हो जाएगा? निन्यानवे हो जाएगा। अब देखिए ग्यारह दूना के बाईस, ग्यारह नवा निन्यानवे, सही रहा। अब देखिए यह तीन पाँचे पंद्रह और तितली के नौ, देखिए पचाह पच्चीस दूना के पचास, पचास बटे दो को हमेशा हम करते हैं तो सोलह सही दो बटा तीन आता है। ये परसेंटेज वैल्यू है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई डाउट नहीं है, ठीक है। इसी तरह से सवाल नंबर इसको बनाइएगा।
पहले जैसा बता दिया गया है, सोलह आदमी काम को चौबीस दिनों में करते हैं, चौबीस महिलाएं बत्तीस दिनों में, सोलह पुरुषों और सोलह महिलाओं ने मिलकर बारह दिनों तक काम किया, जिसके बाद दो महिलाएं छोड़कर चली गईं। दो दिनों में शेष कार्य पूरा करने के लिए कितने और पुरुषों की आवश्यकता होगी? जरूर बनाइएगा, नहीं आएगा कोई बात नहीं है, मैं दोबारा आपको बताने के लिए तैयार हूं। ये भी वही सवाल है बाबू। तीन लड़के पांच लड़कियां किसी काम को छह दिनों में, जबकि दो लड़के सात लड़कियां उसी काम को आठ दिनों में, आठ लड़कियां उसी काम को कितने दिनों में करेंगी? जरूर बनाइएगा बाबू। हो गया। पीडीएफ नीचे होगा डिस्क्रिप्शन में, एक बार फिर से हम दोहरा देते हैं, ये भी वही सवाल है, ये भी वही सवाल है, आप जरूर बनाइएगा, ठीक है। ये भी वही सवाल है, ठीक है, ये भी वही सवाल है। एक बार और हम बता देते हैं। देखिए कह रहा है कि दस पुरुष पांच महिलाएं एक काम को साठ दिनों में पूरा करते हैं, यानी कि दस यम प्लस पांच ओमैन कितना दिन मेरे दोस्त? साठ दिन में करते हैं, बराबर। आगे पढ़िए, यदि एक पुरुष दो महिलाएं, एक पुरुष दो महिलाओं का कार्य कर सकती हैं, यानी कि एक पुरुष दो महिलाओं का कार्य, यानी कि ध्यान से समझिएगा, एक पुरुष बराबर मतलब एक पुरुष बराबर महिला का दो गुना, मतलब यम का मान दो होगा और डब्लू का मान क्या होगा? एक होगा। यम का मान दो रखिएगा और डब्लू का मान क्या रखिएगा? एक। यहाँ पर हम दो रखेंगे और यहाँ पर एक रखेंगे, तो दस दूना के बीस, पांच एकम पांच, बीस पांच पच्चीस हो जाएगा, पच्चीस गुणते साठ हो जाएगा। अब लास्ट वाली लाइन पाइएगा, यहाँ दो से गुणा करेंगे और यहाँ महिला का मान एक है तो पांच दूना के दस, बीस एकम बीस, बीस दस तीस हो जाएगा, तीस दूना के साठ होगा और पच्चीस दूना के पचास होगा। सही रहा। इस तरह से ये तेईसवां सवाल था, ये चौबीसवां है बाबू, इसको भी आपका ये होमवर्क है और आप बनाइएगा जरूर, ठीक है। इसको तो और भी तरीका हम बता देते हैं। देखिए जहां या लिखा रहे ना तो ऊपर का अंश सब गुणा कर लीजिएगा, तो देखिए दो गुणते तीन गुणते तीस हो जाएगा। समझ पाए बाबू? अब ध्यान दीजिए, यहाँ पर देखिए छह पुरुष है और एक महिला है, तो देखिए पुरुष का गुणा पुरुष मत करिएगा, क्योंकि पुरुष पुरुष से नफरत करता है, पुरुष महिला से प्रेम करता है, तो पुरुष को महिला से सटा दीजिएगा। यानी कि छह पुरुष है तो यहाँ तीन महिला है, तो छतरी अठारह को हो जाएंगी। अब देखिए यहाँ महिला है तो महिला को पुरुष में सटा दीजिए, एक गुणते दो तो यहाँ दो हो जाएगा, अठारह दो कितना हुआ बीस। कहेंगे गुरुजी इससे ये कट जाएगा, इससे ये कट जाएगा, तितली के नौ हो जाएगा। सवाल कितना आसान है, चेंज करके भी लगा सकते हैं।
जो आपको समझ में आता है। इस तरह से टोटल 25 क्वेश्चन था बाबू। कितना था? 25 क्वेश्चन। ये क्लास कैसा लगा हमें जरूर बताइएगा। ये पार्ट वन था, इसका दूसरा पार्ट और तीसरा पार्ट और चौथा पार्ट, कल तीन पार्ट खत्म करके अपलोड कर देंगे, क्योंकि मालूम है पुलिस का एग्जाम बहुत नज़दीक है, ssc_gd का एग्जाम बहुत नज़दीक है, तो पढ़ना बहुत ज़रूरी है। इसका रिस्पांस हम आपसे देखना चाहेंगे और आपसे निवेदन होगा बाबू कि इस वीडियो का जो लिंक होगा ना, अपने व्हाट्सएप पर स्टेटस जरूर लगाइएगा, दोस्तों को शेयर करिएगा, तभी हमारा मनोबल बढ़ेगा। और वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट में जरूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट टाइम बाबू, तब तक के लिए जय हिंद, गुड नाइट।